क्योंकि जब राहूल गांदी जी ने कोई बात कहीं सिक्खों के डेंस्ट तो उसे इंडोर्स किया यहां जी पन्णू वाली बात बोल रहे तो इसमें फर्ड कहा रह जाता है खडगे साब यह बात पर आप अपनी सिंहल और कॉंग्रस पार्टी सपष्ट करे देखिए मैं एक खडगे साब को जो कॉंग्रस के प्रेजिडेंट है और मैं एक एक कॉंग्रस के वरकर को ये कहना चाहरा हूँ मेरा वरोत जितना मरजी करो आप बहुत खुशी से करो अगर आपकी कोई बात बनती है इससे अगर गांधी फैमली खुश होती है आपसे तो मैं बात एक मैंने ये जो बात कही खरगे साब आपकी जैसे एक कहवत होती है ना आपका मोन देखके ये मैंने बात कही क्यों क्योंकि जब राहूल गांधी जी ने कोई बात कही जिक्खों के गेंस्ट तो उसे इंडोर्स किया उसे जो सबसे बड़ा देश का दुश्मन है पन् ये है आप मीडिया पे एक चीज को लेके घमा के बता रहे हैं पर असली चीज खरगे साब जो राहूल गांधी ने बात कही सिक्खों के बारे में वो पगड़ी नहीं बांग सकते देश में कड़ा नहीं डाल सकते गुर्दवारा नहीं जा सकते उस बात को एंडोर्स किस न करा भी कहीं कोई कॉंग्रस और कॉंग्रस के खास और प्रेजिजेंट इस बात को इस बात का खंडन करेंगे इस बात को जो पन्यू ने राहूल गांधी जी का नाम लेके उसे स्पोट दी है उस बात को क्लेरटी करेंगे भी हम पन्नू के साथ नहीं है जो पन्नू ने ये क पार्टी और कॉंग्रस के हर लीडर जो आज बात कर रहे हैं इसका मतलब देयार स्पोर्टिंग मिस्टर पन्नू पन्नू के साथ खड़े हैं यह सपश्ट हो गया जब आपने नहीं बोला अच्छा होता आप मेरे खलाफ चिटी लिखने के बजाए राहूल गांदी को जो पन अंडोर्स करें जो टेरिजम को प्रमोट करें अब जब पन्नू और राहूल गांदी मेरा मतलब टेरिस्ट कहने का यह है भी जब पन्नू और राहूल गांदी एक दूसरे को अंडोर्स करने एक दूसरे की वावा करने हैं तो और क्या होगा जी और उसे कहा क्या कहा और कॉंग्रेस पार्टी स्पष्ट करें